खतौली विधानसभा उपचुनाव के नतीजों पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। यहाँ क्या कमल खिलेगा, क्या यहाँ राष्ट्रीय लोकदल का प्रत्याशी जीतेगा, ये ऐसे तमाम सवाल हैं कि जिनके जो जवाब हैं वो भविष्य के गर्त में छिपे हुए हैं। लेकिन यहाँ बीजेपी ने पूर्व विधायक vikram saini की पत्नी rajkumari saini को मैदान में उतारा है। इसको लेकर क्या यहाँ vikram saini जी, उनसे हम बात कर लेते हैं। विक्रम जी, एक चीज़ बताइए, देखिए सबकी नजरें टिकी हुई हैं कि खतौली का जो उपचुनाव हो रहा है, कौन जीतेगा कौन हारेगा, क्या लग रहा है आपको अब तक?
खतौली विधानसभा का उपचुनाव भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी राजकुमारी देवी जीतेंगी, ये पूरा विश्वास है। जनता का साथ है, कार्यकर्ताओं पर विश्वास है, सभी लगे हुए हैं और जनता चाहती है विकास। जनता बाहुबल को नहीं चाहती, जनता गुंडा गुंडागर्दी नहीं चाहती, जनता नहीं चाहती अपहरण हो, जनता नहीं चाहती कत्ल हो। योगी जी का शासन है, किसी का बाहुबल नहीं चलेगा।
अच्छा, आपने बाहुबली का जिक्र किया, चर्चा तो यहाँ चल रही है, एक तरफ बाहुबली और एक तरफ महिला है, ये सवाल तो सारे में है। जो आपने बाहुबल की बात करी, आपको क्या लगता है कि अगर वो यहाँ रहे या इस तरीके से क्या हो सकता है ऐसा जिसको आप मुद्दा बनाने जा रहे हैं?
देखो, महिला है, महिला झांसी की रानी लक्ष्मीबाई भी थी और अंग्रेज़ों के साथ दांत खट्टे किए थे। ये महिला भी इस बाहुबली के दांत खट्टे करेगी, जमानत जब्त करा देगी।
जमानत जब्त करा दे। क्या मुद्दे रहेंगे जिनको लेकर आप जनता के बीच जाएंगे?
विकास का मुद्दा रहेगा, अब बहन बेटियों का सम्मान करेंगे, कराएंगे और विकास कार्य किया है, विकास कार्य करेंगे।
विकास कार्य करेंगे। अच्छा, चीज़ बताइए, अगर यहाँ जातिगत समीकरणों को थोड़ा आपसे समझना चाहूँ, चूंकि आप एक नहीं दो बार यहाँ पर विधायक, जातिगत समीकरण क्या कहता है यहाँ के चुनाव का?
देखो, मैं तो राष्ट्रवादी आदमी हूँ, देशभक्ति की बात करता हूँ। जो देशभक्त होंगे वो वोट देंगे और जो बाहुबली को पसंद करते होंगे बाहुबली को देंगे। एक भोला भाला इंसान vikram saini, उसकी सदस्य चली गई, उसकी पत्नी को टिकट मिला है, गृहिणी है। वैसे तो वे 2005 में गांव की प्रधान भी रही और जानसठ ब्लॉक की उपाध्यक्ष भी रही। हर प्रत्येक चुनाव में आ, काम करती हैं भाजपा प्रत्याशी के लिए, तो चुनाव हरा देंगी बड़े आराम से।
अच्छा, बहुत आराम से, कहीं कोई कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, एक सवाल यहाँ पर ये उठ रहा है कि लोकल कैंडिडेट उतारना चाहिए था, बाहर से वो लाए हैं, तो ये भी मुद्दा बन रहा है क्या?
हाँ, हम तो लोकल हैं भाई, हम तो लोकल हैं। वो उनका काम है, किसे उतार रहे किसे नहीं उतार रहे। भारतीय जनता पार्टी ने लोकल को उतारा है और एक गृहिणी को मैदान में उतारा है जो गृहिणियों का दुख दर्द जानती है। पहली बात तो दुख दर्द दूर किया मोदी जी ने गैस सिलेंडर देकर, तो लेकिन फिर भी महिलाओं के दुख दर्द को एक महिला समझ सकती है।
और विश्वास किया है भारतीय जनता पार्टी ने, भारतीय जनता पार्टी का बहुत बहुत आभार और बड़े नेताओं का बहुत बहुत आभार, और हम उनका विश्वास उन्होंने हम पर किया है, मेरी पत्नी पर विश्वास किया है, हम उनको भी उनके विश्वास को कायम रखेंगे। खतौली की जनता विश्वास को कायम रखेगी, कार्यकर्ता रात दिन लगे हुए हैं और चुनाव जिताएंगे।
अच्छा, एक जो चर्चा यहाँ पर चल रही है विक्रम जी, चूंकि 2012 में यहाँ से करतार सिंह भड़ाना चुनाव जीते थे और तब ये कहा गया था राष्ट्रीय लोकदल की तरफ से कि जाट, मुस्लिम, गुजर जो समीकरण है वो बनाया गया, लेकिन दो बार से उन्हें सफलता नहीं मिली। इस बार फिर उसी समीकरण को तो लग रहा है आपको घेर लेंगे।
मैं कहता हूँ ना, मैं राष्ट्रवादी आदमी हूँ भाई, मैं जातिवादी हुई नहीं, मैं तो राष्ट्रवाद की बात करता हूँ और राष्ट्रवादियों से वोट मांगता हूँ जो देशभक्त हों, भारत माता से प्यार करते हों, विकास चाहते हों। मैं जातिवाद की बात ही नहीं करता।
क्या बाहुबल की जो आप बात कर रहे हैं तो क्या बाहुबली घेर लेंगे आपको इतनी आसानी से?
ऐसा है, मैं अपनी पत्नी को जानता हूँ, वो मेरी पत्नी है, वो किसी बाहुबली से नहीं डरती। जब मेरे से नहीं डरती तो बाहुबली से क्या डरेगी।
अच्छा, तो ये माना जाए कि मतलब कितने से आप एक जीत मान के चल रहे हैं?
देखो, चालीस हज़ार की जीत का लक्ष्य है, लेकिन मुझे उम्मीद है, हमारे कार्यकर्ता कह रहे हैं जिलाध्यक्ष जी की चालीस हज़ार वोटों से जीत है, ऐसा सर्वे हुआ, लेकिन मुझे लगता है कि पचास हज़ार से भी ज़्यादा वोटों से चुनाव जीतेंगे।
हाँ। अच्छा, पचास हजार से ज़्यादा वोटों से। अच्छा, एक चीज़ ये है कि अभिषेक गुजर का तो जिक्र चल ही रहा है, कहा तो वो आपके सामने खड़े हुए थे, राष्ट्रीय लोकदल के मजबूत सिपहसालार थे, तो कौन सी ऐसी आपने वो किया कि अब अपने पाले में लाकर खड़ा कर लिया तो उनके आने से मजबूती मान रहे हैं आप?
देखो, अभिषेक गुर्जर बड़े नेता हैं, लोकदल के बड़े नेता रहे हैं, उनका सम्मान उस पार्टी में नहीं रहा और कभी उन्होंने मेरा विरोध नहीं किया, कभी भी विरोध नहीं किया।
हम्म, हाँ,
पिछली बार भी वे चुनाव में मतलब मेरे खिलाफ तो कम से कम रहे नहीं, और उनका दर्द इतना हुआ कि भाई लोकदल ने टिकट नहीं दिया, काम कोई कर रहा है, टिकट किसी को बाहर से ला कर दे देते हैं।
हम्म, हम्म,
तो ये तो पहले भी बाहर ही हमने देखे हैं, चाहे करतार सिंह भड़ाना हो, अवतार सिंह तो हमारी पार्टी के ही थे, लेकिन दिखाई नहीं दिए। तो बाहरी को तो जनता पसंद करती ही नहीं,
हम्म, बाहरी को नहीं करती, तो मतलब अपनी जीत को लेकर आप आश्वस्त हैं?
पक्का बिल्कुल सौ परसेंट।
अच्छा, सौ प्रतिशत। कुछ और ऐसे मुद्दे जो आपने विकास की बात करी है। अच्छा, एक चीज बताइए, अगर अभिषेक सामने होते आपके और अभिषेक चुनाव लड़ते तो तब टफ था या अब चुनाव को टफ मान रहे हैं?
तब थोड़ा कहना पड़ता चुनाव, अब बहुत आसान है।
अच्छा अच्छा, तो अ- अगर अभिषेक गुजर आपके सामने होते तो क्या मतलब लोकल के हैं इस वजह से?
ऐसे है, गुजरों ने तो मुझे तब भी वोट दी थी जब करतार भड़ाना चुनाव में खड़े थे, तब भी मुझे गुजरों की अस्सी प्रतिशत वोट मिली थी। जब चंदन चौहान खड़े थे तब भी मुझे गुजरों की वोट मिली थी। गुजर बिरादरी राष्ट्रवादी बिरादरी है, ये राष्ट्र की तरफ देखती है, जातिवादी बिरादरी नहीं है। यूँ तो कुछ लोग भाई जातिवादी के कारण चले जाते हैं, परंतु राष्ट्रवादी बिरादरी है, राष्ट्र को देखती है।
हाँ, अच्छा, आखिरी सवाल मेरा, आज खुद डिप्टी सीएम यहाँ पर आ रहे हैं, ब्रजेश पाठक जी यहाँ आ रहे हैं, तो ये माना जाए कि आज से तो भाई चर्चाएं तो शुरू हो गई थी, राजकुमारी जी आज नॉमिनेशन भी हो जाएगा, लेकिन जिस तरीके से आ रहे हैं तो ये माना जाए कि असली ऐलान जंग तो आज से युद्ध मैदान में कूद गए हैं।
हम तो ऐलान जंग में ही रहते हैं हमेशा। <laughs> भाजपा कार्यकर्ता <laughs> चाहे ना चाहे जब तैयार कर दो, ब्रजेश पाठक जी आ रहे हैं, कार्यकर्ताओं में और उत्साह बढ़ रहा है।
हाँ, हाँ।
उनका नाम सुनते हैं कि ब्रजेश पाठक जी आ रहे हैं, क्योंकि वे कार्यकर्ताओं का बहुत सम्मान करते हैं, बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं, तो कार्यकर्ताओं में उनके आने से बहुत ज़्यादा उत्साह बढ़ रहा है।
और ज़्यादा अच्छा। अच्छा, हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, पूर्व विधायक Vikram Saini जी हमारे साथ हैं और जो इनकी पत्नी है rajkumari saini, उनको मैदान में उतारा है। सीधा कह रहे हैं कि जो बाहुबली सामने, यानी Madan Bhaiya की तरफ उनका इशारा है कि जो Madan Bhaiya को मैदान में उतारा गया उनकी पत्नी मुकाबला कर लेंगी और थोड़ी बहुत वोटों से नहीं, बहुत अंतर से जीतेंगे। हालांकि इन दावों में कितना दम है ये तो वक्त तय करेगा, लेकिन इतना ज़रूर है कि सियासी घमासान खतौली का बेहद दिलचस्प होने जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, खतौली।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।